आज हम लोग सीखेंगे अनुपात को परतीसत में बदलना जब हमें कोशन्स अनुपात में दे रखे हों ठीक है ना अनुपात मतलब इंगलिस में इसको रेशियो बोलते हैं ठीक है ना रेशियो ठीक है ना अनुपात तो इस अनुपात को परतीसत में बदले नेखिये तीन अनुपात चार दे रख़ा है तो solution हम लेंगे question number one का 3 अनुपात 4 अब यह 3 अनुपात 4 को जब हमें 35 में बदनाना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे 3 बटे 4 लिख देए अनुपात को बटे में लिख देए और इसे 100 से optimal कर देंगे गुना कर देंगे ठीक है तो अब यहाँ पे देखिए यह multiply हो गया तो यह 4 से 100 को हम लोग काट सकते हैं 25 पे कटता है अब कितना बचा 3 गुने 25 तो हमारा कितना आ गया 75% ठीक है ना 75% अब यह question 2 देखिए question 2 दे रखा है 7 अनुपाथ 5 दे रखा है तो इसको भी क्या करेंगे simply इसी तरह से जैसे मैंने बताया आपको 7 बटे 5 कर लेंगे और गुना 100 तो परतिसत में हमें बदलना है किसी संख्या को तो 100 से multiply करेंगे अब यह देखें 5 से हम इस 100 को काट सकते हैं 25 पंजे 100 तो कितना आया 7 गुने 20 अब इसको multiply कर दीजिए आप लोग 7 दूनी 14 और 0 का 0 तो यह 140 परतिसत हो गया मुझे उमीद है कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और जो जनकारी दी गई है वह भी आपको बहुत अच्छी लगी होई होगी अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो कित्पया करके चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको बाविस्टे में मिलती रहें ओके थैंक्यू वेरी